ओके फ्रेंज तो सैमसंग ने ए 24 5G स्मार्टफोन के लिए ओक्टूबर की लेटेश्ट सौफ़र अपडेट जो है वो रिलीस कर दी है तो आज के इस नीए वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ इस अपडेट के बारे में क्या कुछ इंप्रूब्मेंस और फीचर् अभी तक आपके स्मार्टफोन में ये अपडेट नहीं आई है तो फाइनली आपके स्मार्टफोन में ये अपडेट कब तक आ जाएगी सारी चानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ तो वीडियो को अंद तक देखते रहेगा तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो जैसा कि आप लोग इस skin पर देख सकते हैं कि Samsung ने October की security patch update जो है वो E24 5G smartphone के लिए release कर दी है जिसका update file 279.07 MB की दी गई है 1 October 2024 का latest security patch include किया गया है साथ ही साथ ये update इंडिया में release किया गया है तो आप लोग अपने phone के software update रैप में check out कीचिए update आ चुकी होगी काफी अच्छी update है update जरूर से जरूर कर लीचिएगा बाकि जिन भी users को अभी तक update नहीं मिली है उन्हें 3 से 4 दिनों में update जो है वो मिल जाएगी वहीं पर बात करें changes and improvements के बारे में कि क्या कुछ new features इस update में include किया गया है तो दोस्तों देखिए यहाँ पर इस update में कोई भी measure changes नहीं की गई है minor minor से changes इस update में की गई है जैसे की device के stability को improve किया गया है डिवाइस के performance को improve किया गया है bugs fix किया गया है नहीं पुलाने features को enhance करने की courses की गई है तो आज के इस new video में यही कुछ information था वीडियो पसंद आया हो तो like, share and subscribe चलूर कर लीजिएगा तो मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए topic के साथ तब तक के लिए जैहिन बंदे मातरम